हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, dj sir classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। हम बात कर रहे हैं राजस्थान के जीके की, और राजस्थान की जीके में हम लेकर आए आपके लिए महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी जो आपके समस्त एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण है। किसी भी एग्जाम देने के लिए आपके लिए महत्वपूर्ण प्रश्न जो आप देख रहे हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर, जो लीजिए आपका बिना वक्त गवाए पहले क्वेश्चन से शुरुआत करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों। चलिएगा हम बात कर रहे हैं, देखिएगा जो पहला क्वेश्चन आता है आपके सामने वो है मारवाड़ परगनारी विगत ऐतिहासिक ग्रंथ किसका है, किसने लिखा इसको आपको पता है। महाराजा जसवंत सिंह हुए थे। कौन हुए थे भाई? जोधपुर के महाराजा जसवंत सिंह हुए थे। जसवंत सिंह के दरबार में एक मुणोत नैणसी करके एक राज दरबार में एक विद्वान रहा करते थे। कौन रहा करते थे? मुणोत नैणसी नामक एक राज विद्वान रहा करते थे। विद्वान के द्वारा कहा जाता है प्यारे दोस्तों, एक तो कौन सा मुणोत नैणसी के द्वारा ये ग्रंथ लिखा जाता है। कौन सा ग्रंथ लिखा जाता है भाई? मुणोत नैणसी के द्वारा कौन सा ग्रंथ लिखा जाता है? मारवाड़ रा परगनारी विगत ग्रंथ लिखा जाता है मुणोत नैणसी के द्वारा। अब मुणोत नैणसी ने इसके द्वारा लिखने के पश्चात कहा जाता है कि इनके द्वारा नैणसी ख्यात भी लिखी गई। नैणसी ख्यात नामक रचना किसकी थी? ये भी मुणोत नैणसी की मानी जाती है, जिसके बारे में कहा जाता है कि यहीं से इन्होंने सर्वप्रथम राजस्थान में सर्वप्रथम जनगणना का उल्लेख, यानी कि मारवाड़ राज्य की जनगणना का उल्लेख इन्होंने सर्वप्रथम इस ग्रंथ में किया। इसे मारवाड़ का गजेटियर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? मुणोत नैणसी मारवाड़ का गजेटियर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मारवाड़ का गजेटियर कहा जाता है, क्योंकि कहा जाता है गजट की, यानी कि यहाँ पर सर्वप्रथम आर्थिक स्थिति की जानकारी भी हमें इस ग्रंथ से देखने को मिलती है मारवाड़ राज्य की। सर्वप्रथम इसने आर्थिक स्थिति का उल्लेख किया। किसका? आर्थिक स्थिति का उल्लेख किया। किसका उल्लेख किया भाई? आर्थिक स्थिति का उल्लेख किया। किसका? मारवाड़ का। कौन सी का? मारवाड़ की आर्थिक स्थिति का उल्लेख किया। कौन सी ग्रंथ में? मारवाड़ का परगनारी विगत में। और सर्वप्रथम जनगणना, किसकी? जनगणना का उल्लेख हमें देखने को मिलता है, वो भी इस ग्रंथ में देखने को मिलता है। ये किस किस टाइम पर रहा करते थे? इस समय जसवंत सिंह, कौन? जसवंत सिंह के टाइम पर ये राज दरबारी विद्वान हुआ करते थे। किसके टाइम पर कहा जाता है? कालांतर में मुणोत नैणसी को इनके द्वारा बंद कर दिया जाता है। बंद कर देने के पश्चात, जेल में बंद कर देने के पश्चात वहीं पर इनकी मृत्यु हो जाती है। नैणसी ख्यात नामक रचना भी इनके भाई और इनके द्वारा गबन के आरोप में मुणोत नैणसी को और इनके भाई को कहां पर लालचंद नामक एक भाई हुआ करता था, इनका दोनों को कहां पर डाल दिया जाता है? जेल में डाल दिया जाता है। एक लाख रुपए का जुर्माना इनके ऊपर लगा दिया जाता है। इस कारण इनको दोनों को जेल में डाल दिया जाता है, इनके भाई को और इनको, और जेल में डाल देने के कारण उनके बाद ये ये प्रधानमंत्री बहुत बड़े <coughs> अच्छे विद्वान थे, इसके पद में हुआ करते थे प्यारे दोस्तों। लेकिन लेकिन क्या होता है, ये अपना अपमान नहीं सह पाते, और अपना अपमान नहीं सह पाते तो कहा जाता है वहीं जेल में आत्महत्या कर लेते हैं। ठीक है प्यारे दोस्तों, तो ये था आपका पहला क्वेश्चन। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। देखिएगा हम बात कर रहे हैं कर्नल जेम्स कर्नल जेम्स टोड द्वारा लिखी गई annals and antiquities of Rajasthan.
Annals and antiquities of Rajasthan नामक पुस्तक का दूसरा नाम जो देखने को मिलता है प्यारे दोस्तों, तो इसका जो नाम देखने को मिलता है the central and western Rajput states of India, history of Rajputana state of India, the early the early Chauhan dynasty, history of feudalism of management in the Rajput states. इसका जो नाम देखने को मिलता है the the central and western Rajput states of India, इसका दूसरा नाम देखने को मिलता है। कहा जाता है प्यारे दोस्तों कि एनाल्स एंड एंटिक्विटीज को प्रकाशित करने का श्रेय इनका गुरु को जाता है। इनके गुरु के द्वारा इसको क्या किया जाता है, प्रकाश में लाने का श्रेय किया जा, ला, लाया जाता है। और ये जो ऐसी पुस्तक है जिसे जिसके बारे में कहा जाता है सर्वप्रथम राजस्थान का उल्लेख इसमें मिलता है, क्या मिलता है? राजस्थान शब्द का उल्लेख सर्वप्रथम एनाल्स एंड एंटिक्विटीज के द्वारा। और कौन? Colonel James Tod. Colonel James Tod को घोड़े वाला बाबा कहा जाता है। किसके द्वारा लिखी गई थी? घोड़े वाला बाबा कहा जाता है। राजस्थान के इतिहास का जनक कहा जाता है। इनके द्वारा राजस्थान के प्रत्येक रियासत में घूम घूम कर राजस्थान का समस्त इतिहास लिखा गया। किसका? राजस्थान का समस्त इतिहास लिखा जाता है। और राजस्थान के इतिहास लिखने के कारण इनको क्या कहा जाता है? इन्हें राजस्थान के इतिहास का जनक भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है अभी? राजस्थान के इतिहास का जनक भी कहा जाता है। ये विशेष रूप से ध्यान रखना कर्नल जेम्स टोड की कौन सी पुस्तक? Annals and antiquities of Rajasthan का दूसरा नाम the central and western Rajput states of India मिलता है। ये मेरे दोस्तों, चलिए आगे बात करते हैं। आगे बात करें, कालीबंगा सभ्यता के काल में कौन सी लिपि का प्रयोग हुआ है भाई साहब? देखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन और महत्वपूर्ण क्वेश्चन, जबरदस्त क्वेश्चन, शानदार क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट लगाकर छाप लीजिए। और छाप कहां लीजिए, ये प्रश्न कई बार ये राजस्थान की दृष्टि से नहीं, इंडिया की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण बन जाता है। कालीबंगा की बात करें प्यारे दोस्तों, कालीबंगा पे बात करें, देवनागरी लिपि जो हिंदी की लिपि हुआ करती है, कौन सी लिपि हुआ करती है? देवनागरी। वर्तमान में हम जो लिखते हैं लिपि क्या होती है, सबसे पहले तो ये आना चाहिए आपको, लिपि अर्थात लिखने का तरीका, स्किल्स ऑफ राइटिंग क्या होती है, स्किल्स ऑफ राइटिंग जिसको हम लिपि कहते हैं। क्या कहते हैं प्यारे दोस्तों? तो कहा जाता है कि यहां पर जो लिपि का प्रयोग किया जाता था इस सभ्यता में, उस सभ्यता में लिपि का प्रयोग किया जाता था। अरबी थी नहीं, खरोष्ठी थी नहीं, तो कहा जाता है कि यहां पर जो देखने को मिलती है सैंधव लिपि थी। कौन सी लिपि थी? सैंधव लिपि थी। यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? सैंधव लिपि हो जाएगा। और आपको जानकारी होनी चाहिए प्यारे दोस्तों, यहां पर जो ये लिपि है इस प्रकार से लिखी जाती थी। किस प्रकार से लिखी जाती थी? इस प्रकार से लिखी जाती थी। अर्थात कौन सा, यहां से बात करें तो यहां से सबसे पहले बाएं से दाएं, दाएं से बाएं, बाएं से दाएं, दाएं से बाएं, ठीक है। किस प्रकार से लिखी जाती थी? बाएं से बाएं से दाएं और दाएं से बाएं से बाएं, इस प्रकार से इसका क्या ये सीक्वेंस टूटता नहीं था। इससे क्या कहा जाता है प्यारे दोस्तों? इसे कहा जाता है ब्रुस्टोफेदन। क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है ब्रुस्टोफेदन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ब्रुस्टोफेदन कहा जाता है। इसको कहा जाता है ब्रुस्टो फेदस कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? ब्रुस्टो, ब्रुस्टोफेदस कहा जाता है, फेदम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फेदम कहा जाता है। इसे गोमूत्री लिपि कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गोमूत्री लिपि कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गोमूत्री लिपि कहा जाता है। और इसको क्या कहा जाता है? चित्राक्षर लिपि कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? चित्राक्षर लिपि कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? चित्राक्षर। क्या कहा जाता है भाई? अरे इसको क्या कहा जाता है? चित्राक्षर। कौन सी लिपि कहा जाता है? चित्राक्षर लिपि कहा जाता है। चित्राक्षर लिपि कहा जाता है। इसी को क्या कहा जाता है? चित्राक्षर लिपि कहा जाता है। इसमें जो है चित्राक्षरों की बात करें, इसमें चित्राक्षर मिले हैं 250 से लेकर 250 से लेकर 400 तक चित्राक्षर देखने को मिले। इसके मूल, मूल चित्राक्षर माने गए हैं वो 64 माने गए। कितने माने गए भाई? 64 माने गए हैं। कितने माने गए? 64 माने, सॉरी भी। इसके मूलाक्षर जो देखने को मिले हैं वो कितने माने गए? 64 माने गए, यानी कि चौसठ माने गए हैं। और जो चित्राक्षर माने गए 250 से 400 तक इसके चित्राक्षर माने गए हैं सैंधव लिपि के। इसको क्या कहते हैं? सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कहा जाता है। इसको पढ़ने में आज दिन तक किसी को सफलता नहीं मिली। इसको सर्वप्रथम पढ़ने का प्रयास जो किया गया वो वेडेन महोदय के द्वारा किया गया। हमारे भारत वाले ने प्र, प्र, इसको पढ़ने का प्रयास किया तो नटवर झा के द्वारा इसको पढ़ने का प्रयास किया, लेकिन दोनों को सफलता नहीं मिली। पहले दोस्तों, तो यहां पर सिंधु कालीन लिपि पूछ ले, सिंधु सभ्यता की लिपि पूछ ले, कालीबंगा की लिपि पूछ ले, तो कौन सी लिपि का ध्यान रखना है आपको? सैंधव लिपि का ध्यान रखना है। कौन सी लिपि का ध्यान रखना है आपको? सैंधव लिपि का ध्यान रखना है। और विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको, यहां पर आपको प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है, लिपि वाला प्रश्न कई बार पूछा जा सकता है, क्योंकि इसे गोमूत्री लिपि कहा जाता है। आपने देखा ही होगा गांव में जो <clears throat> चलती हुई गोमत गाय माता है वो टॉयलेट करती है तो किस प्रकार से इस तरीके से लाइन बन जाती है, इस कारण इसको क्या कर देते हैं? गोमूत्री लिपि, बृष्टोफेदन, बृष्टोफेदस, ये सारे नाम किसको किसके मिलते हैं भाई? गोमूत्री लिपि या सैंधव लिपि के नाम मिलते हैं। चलिएगा आगे बात करते हैं। चलिएगा, बीजे की पहाड़ी किस सभ्यता से संबंधित रखती है? बीजे की पहाड़ी आपको पता है कि बैराट, कौन सी सभ्यता? बीजे की पहाड़ी आड़ उदयपुर में है, बागोर नहीं है, बागोर भीलवाड़ा में, नौ भरतपुर में है, ठीक है। और आपको पता है कि बैराट, बैराट कहां पर है? जयपुर में। कहां पर है प्यारे दोस्तों? जयपुर में। और बैराट सभ्यता से बीजे की पहाड़ी से आपको पता है मौर्यकालीन अवशेष मिले हैं। क्या मिले हैं? मौर्यकालीन अवशेष मिले हैं। यहाँ से क्या मिले हमें? हमें जानकारी मिलते हैं। अशोक के शिलालेख मिले हैं। क्या मिले हैं यहाँ से? अशोक के शिलालेख, इसी क्या मिले हैं? अशोक के शिलालेख मिले। किसके? अशोक के क्या मिले हैं यहाँ से? शिलालेख मिले हैं। और शिलालेख मिले हैं, मिलने के कारण कहा जाता है यहाँ से अशोक के शिलालेख लेखों से बौद्ध धर्म की जानकारी भी हमें मिलती है। बीजक की डूंगरी आ जाए या भीम की डूंगरी, यह किससे संबंध रखते हैं? ये मौर्यकालीन सभ्यता से संबंध रखते हैं या मौर्यकालीन मौर्यकालीन जानकारी के स्रोत हमें देखने को मिलते हैं। कहां पर? बीजक की पहाड़ी, कहां से? बैराठ के जयपुर में, ठीक है, याद रह जाएगा। ये बाणगंगा नदी के किनारे है। कौन सी नदी के किनारे? बाणगंगा नदी के किनारे है, जयपुर में है। चलेगा, आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं बाबर और राणा सांगा के बीच खानवा का युद्ध कब हुआ। बहुत शानदार क्वेश्चन है और इतना आसान भी है, लेकिन आसान भी है लेकिन प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है, इससे आप भाग नहीं सकते। आसान तो है, आपको लग रहा होगा प्यारे दोस्तों कि बहुत आसान क्वेश्चन है, हाँ बिल्कुल आसान है, लेकिन कई सारे यहां पर देखिएगा पंद्रह सौ चौंतीस, पंद्रह सौ सड़सठ में तो हुआ नहीं, पंद्रह सौ छब्बीस में देखिए, पंद्रह सौ छब्बीस में कौन सा हुआ है? पानीपत का युद्ध हुआ है। पंद्रह सौ चौंतीस में बात करें, पंद्रह सौ चौंतीस में किसने, अलाउद्दीन खिलजी ने, सॉरी अकबर ने किसके ऊपर, किसके ऊपर आक्रमण किया था? आपको पता है कि चित्तौड़गढ़ के ऊपर आक्रमण किया था चौंतीस पैंतीस में, ठीक है। पंद्रह सौ सड़सठ में भी चित्तौड़गढ़ के ऊपर आक्रमण किया था, इसके ऊपर आक्रमण किया था अकबर ने, ठीक है। पंद्रह सौ सत्ताईस की बात करें, पंद्रह सौ सत्ताईस और पंद्रह सौ सत्ताईस में कहा जाता है राणा सांगा और बाबर के बीच में सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस कब की बात करें, सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को खानवा तहसील यानी कि भरतपुर जिले के रूपवास तहसील के खानवा नामक स्थान पर क्या ऐतिहासिक युद्ध होता है, जिसमें प्यारे दोस्तों इस युद्ध में कई सारे राजा किसकी तरफ से भाग लेते हैं, राणा सांगा की ओर से भाग लेते हैं। और इस, इस युद्ध में राणा सांगा पाती परवन, कौन सी पाती परवन की नीति अपनाता है, कौन सी नीति अपनाता है, पाती परवन की नीति अपनाता है। कई सारे हिंदू राजा, कौन से प्यारे दोस्तों, हिंदू राजा इसका साथ देने के लिए आते हैं, कौन से हिंदू राजा इसका साथ देने के लिए आते हैं और एक साथ एक छत्र के नीचे इतने सारे एक साथ इकट्ठे करने वाला सबसे बड़ा राजा कौन, राणा सांगा का साथ देने के लिए आ जाते हैं। आपको पता है इस युद्ध से पहले बाड़ी के युद्ध में, सॉरी खातौली के युद्ध में एक आंख और एक, एक आंख तो इसकी जब चली गई थी उत्तराधिकारी संघर्ष के दौरान इसका बड़ा भाई था पृथ्वीराज, और पृथ्वीराज के कहा जाता है कि जब इसके चाचा के साथ, चाचा के साथ सारंगदेव के साथ कहां पर एक सेवंत्री गांव नामक स्थान पर क्या उसके दाई मां से उससे एक पुजारी से पूछने के लिए गए थे कि कौन इसका राज्याभिषेक, कौन राजा बनेगा नेक्स्ट। तो कहा जाता है कि जब सांगा का नाम लिया तो इसके बड़े भाई पृथ्वीराज ने इसके ऊपर वार किया था, वार करने के कारण इसकी एक आंख चली गई थी, इसकी राणा सांगा की। और राणा सांगा की आंख चली जाने के कारण प्यारे दोस्तों उसके पश्चात एक हाथ एक पांव कहां पर खातौली के युद्ध में चला गया था। इस कारण प्यारे दोस्तों इस युद्ध में कहा जाता है कि राणा सांगा एक हाथ एक आंख एक पैर से फिर भी अस्सी खाल अस्सी किलो की खाल अस्सी किलो के भाले से लड़ रहा था। एक हाथ नहीं था, एक पैर नहीं था, एक आंख नहीं थी। आपके पता है कि एक कील छुप, एक कांटा चुभ जाता है, अरे जी जी आता ही नहीं आता, जरा सा कांटा चुभ जाए यहाँ पर बंदे से पूछिए कितनी क्या कंडीशन हुई होगी है।
ये क्या कंडीशन हो रही होगी? एक हाथ नहीं था, एक पैर नहीं था, एक आंख नहीं थी, शरीर पर अस्सी घाव थे, फिर भी अस्सी किलो के भाले से लड़ रहा था। एक लोकेशन अस्सी किलो के भाले से लड़ रहा था। कितना खतरनाक साहसी आदमी होगा। और इस समय ये जो युद्ध हुआ था प्यारे दोस्तों, सत्रह सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को खानवा में होता है। और कहा जाता है इस युद्ध में सबसे पहले तो बात करें यहाँ पर राजस्थान में सर्वप्रथम तोपखाने का प्रयोग सबसे पहले बाबर के द्वारा किया गया था। इस युद्ध के दौरान ही तोपखाने का प्रयोग हुआ था। इस युद्ध के दौरान ही आपको पता है कि इसके इसका तोपची हुआ करता था अली अली मुस्तफा, ठीक है, अली और मुस्तफा दो तोपची हुआ करते थे, इसके बहुत बड़े तोपची हुआ करते थे। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों कि यहाँ पर जब राजपूतों ने कभी तोपें चलती देखी नहीं तो तोपों का मुकाबला कैसे करे? जब राजपूतों के सामने तोपें चल रही थी तो राजपूत इसे देख रहे थे, ये क्या हो रहा है कि आग भी फेंकने लगे, आग कैसे बरस रही की, कई सारे हाथी डर गए तोपों की गर्जना के कारण। हाथियों ने गर्जना नहीं सुनी थी तोपों की। कहा जाता है प्यारे दोस्तों यहाँ पर यहाँ के राजा हाथियों पर बैठकर लड़ रहे थे, हाथियों पर बैठकर लड़ने के कारण यहाँ पर, ठीक है, तो वो हाथी थे, तोपों की गर्जना सुनी, उस कारण तितर बितर हो जाते हैं और अपनी सेना को नुकसान पहुंचाने लगते हैं। ठीक है, खुद की सेना को ही कुचलने लग जाते हैं, हाथी इधर उधर भगने लगते हैं उल्टे सुलटे। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों इसी बीच में नागौर का खानजादा और नागौर का खानजादा और रायसेन का कंवरसेन कहा जाता है तीस हजार सेना के साथ किसके साथ मिल जाता है? बाबर के साथ मिल के साथ मिल जाता है, बाबर के साथ मिल जाता है और विश्वासघात कर देते हैं। और विश्वासघात कर देने के कारण प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है, यहाँ पर राणा सांगा की पराजय हो जाती है। क्या हो जाती है? पराजय हो जाते हैं राणा सांगा की। और राणा सांगा के पराजय हो जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों यहाँ पर किसका अधिकार हो जाता है? बाबर का अधिकार हो जाता है। ठीक है, अफगानी साम्राज्य की स्थापना हो जाती है। इसके पश्चात अकबर द्वारा भेजे गए, ठीक है, अकबर द्वारा भेजे गए प्रताप के पास शांति प्रस्ताव, क्या शांति प्रस्ताव या शिष्टमंडल, क्या शिष्टमंडल के लिए यानी समझाने के लिए किसको, राणा प्रताप को समझाने के लिए ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है, कई बार इनका क्रम पूछा जा चुका है, कई बार, ठीक है, हालांकि सीधा हो गया है अब, काफी बार पूछा जा चुका है, लेकिन ध्यान विशेष रूप से ध्यान रखना है, उसका क्रम याद नहीं रहता, ठीक है। तो एक ट्रिक के माध्यम से जला जला मानसिंह, मानसिंह बागा टोडरमल, कौन? टोडरमल, ठीक है, इस ट्रिक के माध्यम से आप याद रख सकते हो। जला मानसिंह भागा टोडरमल, देख लीजिए, जमा लीजिए। जलापुर जलाल खां, जलाल खां, मानसिंह कहाँ है दूसरे में, क्या ये तीसरे में मानसिंह, भागा यानी भगवंत दास, टोडरमल, ये आपका आंसर तो सही ये हो जाएगा, ठीक है, और सही क्रम है ये।
जला मानसिंह भागा टोडरमल, इस ट्रिक के माध्यम से आप याद रख सकते हैं। और कब? पंद्रह सौ बहत्तर में, पहला पंद्रह सौ बहत्तर में गया और दूसरा तिहत्तर तिहत्तर तिहत्तर, तीन बार तिहत्तर में गया। और सबसे पहले कौन गया? जलाल खां, इसने समझाया नहीं माना। और मान सिंह गया, इसने भोज भी दिया उसको, और कहां पर? उदयसागर झील के किनारे मिला, लेकिन मना कर दिया, मिलने ही नहीं आया। कि राज और कहा प्रताप ने अमर सिंह मिलने भेजा, तो क्या कहा प्रताप ने? कहकर भेजा अमर सिंह से कि मेरे पिता यानी कि खाना खाने के लिए कहा किसने? अमर सिंह से, राणा प्रताप ने कि भोजन के लिए बोले तो बोल देना कि राजा राजाओं के साथ भोजन करता है, गुलामों के साथ नहीं। तू अकबर का गुलाम है, तो कह रे साले कमीने कि तू अकबर का गुलाम है कि मैं राजा हूं और राजा राजाओं के साथ भोजन करता है। मानसिंह को ऐसा कहकर वापस लौटा दिया। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों, इस अपमान का बदला लेने के लिए मानसिंह अकबर के पास पहुंचा और पहुंचने के पश्चात कहा उसने कि आप तो मेरे लिए सेना तैयार कर दीजिए तुरंत, मैं तुरंत प्रभाव से साले ने उसको, उसने मेरे को रेस्पेक्ट नहीं दिया, मिलने तक नहीं आया, कौन सा राजा है कि ये। और कहा जाता है प्यारे दोस्तों, अब इस कंडीशन में मानसिंह वहां पर आत्मसम्मान पर ठेस पहुंचती है तो अकबर के सामने जाकर ये लाल ताता हो जाता है। लाल ताता का मतलब समझते हो, गर्म हो जाता है, हाइपर हो जाता है। हाइपर हो जाने के पश्चात उसको बियर वियर पिलाई जाती है, गले में ले जाके लेके इसको शांत करके बैठा के उसके बाद कहा जाता है मेरे दोस्तों छिंतर में जाके फिर भगवंत दास जाता है, फिर टोडरमल जाता है। इसका वित्त, वित्त मंत्री हुआ करता था ये, किसका? अकबर का। ठीक है बेटो, चलिएगा आगे बात करते हैं। मारवाड़ का उद्धारक, वाह क्या क्वेश्चन है भाई। मारवाड़ का उद्धारक किसे कहा जाता है? आपको पता है कि जब जसवंत सिंह की मृत्यु हो जाती है, अरे जसवंत सिंह की मृत्यु हो जाती है, जसवंत सिंह की मृत्यु के समय उसका एक भी जीवित पुत्र नहीं था। मारवाड़ में जसवंत सिंह की मृत्यु हो जाती है। जसवंत सिंह की मृत्यु के पश्चात कहा जाता है कि जब इसकी काब, काबुल में, कहां पर होती है? काबुल में जमरूद के थामन थाना नामक स्थान पर जसवंत सिंह की मृत्यु हो जाती है। जसवंत सिंह की मृत्यु हो जाती है। जसवंत सिंह की मृत्यु हो जाने के पश्चात उसके कोई भी जीवित पुत्र नहीं था, तो कालांतर में कहा जाता है इसकी पत्नी जो वहां से काबुल से यहाँ आ रही थी, मारवाड़ आ रही थी, रास्ते में दो पत्नियां गर्भवती थी, एक तो नरू की और एक जादम। दोनों के एक पुत्र, दोनों के पुत्र होते हैं, एक के दल संबंध होता है, एक के अजीत सिंह हो जाता है। दल संबंध तो कहा जाता है हाथों हाथ मर जाता है कुछ कारणों की वजह से, बीमार बीमारी की वजह से, लेकिन अजीत सिंह जिंदा रहता है। अजीत सिंह को कहा जाता है कि इसके दरबार में दुर्गादास राठौड़ के द्वारा राजा बनाने के लिए कहा जाता है तीस वर्षों तक संघर्ष किया जाता है। कितने वर्षों तक? तीस वर्षों तक राज दुर्गादास राठौड़ ने संघर्ष किया था। और दुर्गादास राठौड़ को क्या कहा जाता है? मारवाड़ का उद्धारक कहा जाता है। किसको कहा जाता है भाई? दुर्गादास राठौड़ को, वीर दुर्गादास राठौड़ को मारवाड़ का उद्धारक कहा जाता है। और इसी के द्वारा कहा जाता है कि औरंगजेब की मृत्यु हुई थी सत्रह सौ सात में। कब हुई औरंगजेब की मृत्यु? सत्रह सौ सात में औरंगजेब की मृत्यु होती है। औरंगजेब की मृत्यु के पश्चात ये अजीत सिंह को राजा बनाते हैं और अजीत सिंह को राजा बनाने के पश्चात कहा जाता है कि प्यारे दोस्तों ये इसके मंत्री बनते हैं। मंत्री बन जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है, कुछ समय पश्चात इनको निकाल दिया जाता है, इनको निकाल दिया जाता है, देश निकाला दे दिया जाता है अजीत सिंह के द्वारा, अजीत सिंह के द्वारा, जिसके साल जिसके लिए पूरा जीवन समर्पित कर दिया इन्होंने। तीस साल तक संघर्ष किया, पंद्रह सौ अठहत्तर से लेकर सत्रह सौ, सोलह सौ अठहत्तर से लेकर सत्रह सौ सात तक। कहां तक प्यारे दोस्तों? सोलह सौ अठहत्तर में मरा था कौन? जसवंत सिंह, जिसके औलाद जिंदी नहीं थी, पैदा भी उनके सामने हुआ अजीत सिंह, और तीस वर्षों तक उसको राजा बनाने के लिए संघर्ष किया, मारवाड़ की राजनीति में हस्तक्षेप किया, और कहा जाता है प्यारे दोस्तों उसके बाद ये देश निकाला देता है कुछ समय पश्चात। ठीक है, कौन होता है यहाँ पर ध्यान रखना, वीर दुर्गादास राठौड़ कहा जाता है। किसके दरबार में हुआ करते थे ये? जसवंत सिंह के दरबार में हुआ करते थे। पहले तो किसके दरबार में थे? इनका पिता था आस्करण, इनके पिता आस्करण इसके दरबार में, जसवंत सिंह के दरबार में हुआ करते थे, मारवाड़ के शासक जसवंत सिंह के दरबार में हुआ करता था। और कहा जाता है कि इसी के स्थान पर कहा जाता है यहाँ पर एक घटना घटित हो जाती है, ऊँट ऊँट को मार दिए, एक व्यक्ति को मार देते हैं, इनके खेत में जो ऊँट चरने जाता है तो ये क्या करता है, दुर्गादास राठौड़ उनको एक व्यक्ति को मार देता है, मार देता है। मार देने के कारण ये उसको बुलाया जाता है दुर्गादास राठौड़ को। ये निर्विघ्नता से वहां पहुंचता है जसवंत सिंह के दरबार में। जसवंत सिंह के दरबार में पहुंचने के पश्चात क्या करता है प्यारे दोस्तों, उसने पूछा जसवंत सिंह ने कि कैसे मारा तूने उसको, तो दूसरा व्यक्ति उसके बगल में खड़ा था तो उसी के सामने गोप कर मार देता है उसी राजा के दरबार में, राजा के सामने, राजा के आंख के नीचे, राजा के नाक के नीचे उस सामने दूसरे व्यक्ति को भी मार देता है, जो दूसरे पहले एक दिन पहले वो गाड़ी निकाल कर भगा था ना, उसको भी मार देता है उसी के सामने कि ऐसे मारा कि कहा जाता है ये तो निर्भीक व्यक्ति है, इतना साहसी व्यक्ति है, और इतना साहसी व्यक्ति जो राजा के सामने बिल्कुल भय नहीं है, और इसी के कारण जसवंत सिंह इससे प्रभावित होता है, अपने राज दरबार में जगह दे देता है प्यारे दोस्तों। और उसी के कारण जब ये कहता है कौन, वीर दुर्गादास राठौड़ के लिए जसवंत सिंह कहता है कि एक दिन ये मारवाड़ की रक्षा करेगा, सुरक्षा करेगा, मारवाड़ को अपने हाथों पे यानी कि हाथों से चलाएगा। ठीक है, कौन कहता है? दुर्गादास राठौड़ के लिए जसवंत सिंह कहता है। ठीक है, याद रह जाए। चलिए आगे बात करते हैं। विख्यात स्मारक अढ़ाई दिन का झोपड़ा का मूल इमारत का निर्माण किसने करवाया था भाई? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ग्यारह सौ चौरानवे <coughs> देखिएगा बात करें, विग्रहराज चतुर्थ के द्वारा निर्माण तो किसके द्वारा करवाया गया था? विग्रहराज चतुर्थ के द्वारा ढाई दिन के झोपड़े का निर्माण करवाया गया था। कहां पर? अजमेर में। कहां पर करवाया गया था भाई? अजमेर में करवाया गया था। अजमेर में कहां करवाया गया था? अजमेर में। अजमेर में पता है आपको इसके स्थान पर गुलाम वंश के शासक कुतुबुद्दीन ऐबक ने, गुलाम वंश के शासक कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या किया, इस अढ़ाई दिन के झोपड़े, सॉरी इस, इसको संस्कृत पाठशाला, उसका नाम क्या था? संस्कृत पाठशाला या सरस्वती कंठाभरण पाठशाला, वास्तविक नाम क्या था? अढ़ाई दिन के झोपड़े के विग्रहराज चतुर्थ ने किसका निर्माण करवाया था? यहाँ संस्कृत पाठशाला का मूल नाम था सरस्वती, सरस्वती कंठाभरण। कौन सी? सरस्वती कंठा भरण पाठशाला, पाठशाला क्या नाम था भाई? सरस्वती कंठाभरण पाठशाला था नाम। तो इसका क्या था? सरस्वती कंठाभरण पाठशाला था। इस सरस्वती कंठाभरण पाठशाला को तुड़वाता है और तुड़वाने के पश्चात कुतुबुद्दीन ऐबक उसके स्थान पर अढ़ाई दिन के झोपड़े नामक मस्जिद का निर्माण करवा देता है, जहां पर पंजाब शाह का ढाई दिन का उर्स लगता है। इस कारण इसे अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहा जाता है। कुछ इतिहासकार मानते हैं कि इसका निर्माण ढाई दिन में हो गया था, इस कारण इसे क्या मानते हैं, इस कारण इसे क्या कहते हैं, ढाई दिन का झोपड़ा मस्जिद कहते हैं। ठीक है प्यारे दोस्तों, ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा रणथंभौर पर आक्रमण का प्रमुख कारण था। देखिएगा, बहुत शानदार क्वेश्चन है भाई। जहां पर देखने को मिले साम्राज्यवादी नीति का कारण, ये तो था ही सही। भाई की हत्या का बदला लेना, ये नहीं था भाई। सुल्तान के, के विद्रोहियों को शरण देना साम्राज्यवादी था, लेकिन वहां पर साम्राज्यवादी मुख्य नहीं था। लेकिन यहां पर क्या था मुख्य, सबसे महत्वपूर्ण इनसे बात की जाए तो सुल्तान के विद्रोही शैलियों को शरण दे देना। ठीक है, सुल्तान का कहा अलाउद्दीन खिलजी का एक कहा जाता है कि इसकी बेगम हुआ करती थी कामरू चिमना, उसका नाम क्या था? चिमना या कामरू। ठीक है, अब उसको कहा जाता है कि एक था मोहम्मद शाह नामक एक सेनापति हुआ करता था, उसका क्या होता था, उसके साथ अफेयर चल जाता है। क्या अफेयर चल जाता है, और ये दोनों मिलकर उसकी बेगम अलाउद्दीन खिलजी की बेगम और वो दोनों मिलकर क्या करते हैं, उसको अलाउद्दीन खिलजी को निपटाने की तैयारियां कर लेते हैं। और उसका पता अलाउद्दीन खिलजी को लग जाता है, तो अलाउद्दीन खिलजी का पता लग जाने के बाद वो यहां से भगकर कहां चला जाता है, हमीर देव की शरण में। रणथंभौर का शासक कौन था इस समय? हमीर देव चौहान था। हमीर देव चौहान के शरण में चला जाता है। हमीर देव चौहान की शरण में चला जाने के पश्चात ये इसको शरण देता है, लेकिन हमीर देव उससे मांग करता है, लेकिन वो मना कर देता है। कुछ इतिहासकार मानते हैं कि अलाउद्दीन खिलजी के सैनिक जो कहाँ गए हुए थे, गुजरात अभियान पर सोमनाथ के मंदिर को लूटकर वापस आ रहे थे। ठीक है, शिवाना नामक स्थान पर इनका बीच में क्या हुआ, बंटवारा हुआ। बंटवारा होने के पश्चात कहा जाता है ये मोहम्मद शाह यहाँ से, ठीक है, मोहम्मद शाह यहाँ से इनके बीच में इसी के सैनिकों के द्वारा एक तो नुसरत खां, उल्गू खां और मोहम्मद शाह, और मोहम्मद शाह यहाँ से भगकर कहा जाता है इसको इसका भाग नहीं दिया गया, तो मोहम्मद शाह भागकर यहाँ से कहाँ चला जाता है, किसकी शरण में चला जाता है, अलाउद्दीन की शरण में चला जाता है। दोनों कारण माना जाता है, दोनों मैंने बता दिए। ठीक है प्यारे दोस्तों, समय कितना हुआ? ठीक है प्यारे दोस्तों, आज के लिए इतना ही काफी है। ठीक है, चलो एक आध क्वेश्चन और देख लेते हैं, दस तो हो जाएंगे। तेरह सौ एक में अलाउद्दीन खिलजी का आक्रमण के समय रणथंभौर का शासक कौन था भाई? अरे राधे राधे, अभी तो जस्ट बताया मैंने, हमीर देव चौहान। अभी तेरह सौ एक की बात ही कर रहे थे अपन, वही क्वेश्चन आ गया। हमीर देव चौहान था भाई, कौन था? तेरह सौ एक के अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर जब आक्रमण किया था उस समय हमीर देव चौहान था जिसने इसके सैनिकों को शरण दी थी और शरण देने के पश्चात इसको देने से मना कर दिया था। इस समय यहाँ का शासक कौन था भाई? हमीर देव चौहान। ठीक है प्यारे दोस्तों, हाँ, खिलजी के सेना को, सैनिकों को शरण दी थी हम्मीर देव ने, इस कारण ये आक्रमण होता है। ठीक है, चलेगा बात करते हैं, ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। खिलजी वंश ने जालोर का नाम बदलकर क्या कर दिया था? जलालाबाद कर दिया था भाई। ठीक है, मोमिनाबाद तो बहादुर शाह ने किसका किया था? जयपुर का किया था, आमेर का किया था। खिजराबाद सिवाना का किया था। फिरोजाबाद नहीं है, ठीक है, फिरोजाबाद, फिरोजाबाद तो शहर है, ठीक है, ठीक है, फिरोज शाह फिरोजाबाद बसाया था फिरोज शाह तुगलक ने के द्वारा, फिरोज फिरोज तुगलक के द्वारा फिरोजाबाद बसाया गया था, याद रखना। तो यहाँ पर जलालाबाद, ये तो सिवाना का किया था, ये किसका किया था? सिवाना का किया था। ये मोमिनाबाद बहादुर शाह, ठीक है, बहादुर शाह, ठीक है, किसके द्वारा मुगल शासक होंगे? बहादुर शाह, बहादुर शाह प्रथम, ठीक है, उसके द्वारा कहा जाता है कि ये किया गया था मोमिनाबाद, औरंगजेब के बाद जो शासक बनेंगे, ठीक है, उसके बाद, ठीक है प्यारे दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही काफी, बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे दोस्तों, आज के लिए इतना ही, नमस्कार। चलिएगा जल्दी जल्दी बंद कर।